कुवारा भूषण यात्रा की शुरुआत सोलह मई से होने जा रही है, जिसके लिए पर्याप्त व्यवस्था करने के लिए सभी विभागों के अधिकारियों ने विचार विमर्श कर जायजा लिया।
जहां दर्शनार्थियों के लिए किसी प्रकार की बाधाएं उत्पन्न न हो, इस साल करीब एक लाख श्रद्धालु दर्शन के लिए आने की संभावना जताई जा रही है। वहीं आरोग्य की दृष्टि से वहां पर चौबीसों घंटे आरोग्य सुविधा उपलब्ध कराई जा सके, इसके लिए इस बैठक में उपाय योजना की गई। साथ ही दर्शनार्थी पेज जलाशय में नहाने के लिए ना जाए और वहां पर बोटिंग ना करे, इसके लिए पूरी तरह पाबंदियां लगाई गई। किसी प्रकार की दंगल या भगदड़ ना हो, इसके लिए पुलिस प्रशासन पैनी नजर रखने वाली है। वहीं वाहनों का सुचारू रूप है आवागमन के लिए पुलिस विभाग के ओर से बंदोबस्त किए जाने वाले हैं। सभी अधिकारी इस यात्रा को सफल बनाने के लिए भरकस प्रयास कर रहे हैं। कोई भी प्रकार की अनुचित घटना ना हो, इसका ध्यान रखा गया है। आने वाले दर्शनार्थियों के लिए शुद्ध पीने का पानी और निवास व्यवस्था पर विशेष ध्यान दिए जाने वाला है। भक्तों के लिए दर्शन की उचित व्यवस्था करने का नियोजन किया है। तहसीलदार प्रशांत सांगड़े ने आने वाले भक्तों से आग्रह किया है कि शांति से दर्शन करें और किसी प्रकार की धांधली ना हो, इसका ध्यान रखें। मंदिर प्रशासन के पदाधिकारियों ने आने वाले भक्तों के लिए अपनी ओर से विशेष व्यवस्था की है। दर्शन के लिए आने वाले भक्तों के लिए पीने का पानी चार गांव ग्राम पंचायत की ओर से किया है। किसी भी अनुचित घटना ना हो, इसके लिए पारशिवनी पुलिस निरीक्षक राहुल सोनावने ने भारी पुलिस बल तैनात कर उचित व्यवस्था करने का नियोजन किया है। कुवारा भीमसेन परिसर के पास पेय जलाशय होने से वहां पर भारी संख्या में दर्शनार्थी जलाशय में नहाने आते हैं, जिसमें दुर्घटना में होकर जीवित हानि की घटना यह अनेकों बार हुई है। इसके मद्देनजर इस बार किसी भी दर्शनार्थी को जलाशय में नहाने और जलाशय में नाव चलाने की अनुमति नहीं दी गई है। दर्शनार्थियों को जलाशय में सैर करने की अनुमति नहीं दी गई और न ही नहाने की अनुमति। यात्रा सुचारू रूप से संपन्न हो, किसी प्रकार की दुर्घटनाएं न हो, इसलिए पारशिवनी पुलिस विभाग की ओर से भारी बंदोबस्त करने का नियोजन किया गया है। इस बैठक में पारशिवनी तहसीलदार प्रशांत सांगड़े मौजूद थे। पारशिवनी से बीसीएन न्यूज के लिए अरुण महाजन की रिपोर्ट।